सब्सक्राइब करिए टुडे स्पोर्ट टिप्स चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटस्ट बिजनस और टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब दोस्तों सबसे पहले हैं कि आप बना चाते हैं तो ये काम क्या होते हैं सबसे पहले वह जान लेते हैं कि आप बनना चाते हैं काम आना काफी जिम्हेदारी वाला होता है इसके आप करना तो या फिर बाद में भी वीवान के जो सबी को सिस्टम होते हैं उनकी जांच अच्छे से करनी होते हैं और इसके साथ कि एर क्राफ्ट के विंक्स की जांच परताल इसके साथ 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 विमान में समान या माल के लोडिंग की जांचे परताल करना और मौसम के अनुसार उडान के लिए मार्ग बनाना साथ साथ ही इसके साथ साथ विमानों के सबी उपकरनों की जांच परताल करना और उनकी मरम्मत करना ये सारे काम क्या है कि फ्लाइट इंजिनियर्स के होते हैं और काफी अच्छा बास सा बारीक से ये काम करना पड़ता है और स्टर्टा से और जान पुर्वा की ये काम करना पड़ता है ताकि कि आए के उड़ान अच्छी रहे अगर दोस्तों आफ फ्लाइट इंजिनियर बनना चाहते हैं तो ये चांड करी भी होना आपको जरूरी है ताकि आप आगे अपना इंट्रेस्ट आगे बढ़ा सकें और ये चो काम होते है ने इनको करने के लिए फ्लाइट इंजिनियर की एक टीम होती है उन टीम के साथ मिलकर क्या है कि एक काम करना होता है कारों में मदद करने के लिए ये टीम पूरी त्यार रहती है तो टीम की साहता से फ्लाइट इंजिनियर एक राफ्ट सिस्टम होते ह तो उनको उपकरनों की जाँच परताल यह अच्छे कासे से करते हैं वहीं दोस्तों अगर बात करें कि इसके अंदर फ्लाइट इंजिनिर के तोर पर अगर आप जा किया है संभावने जोब कहां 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 कर सकते हैं और वहीं दोस्तों बात करेंगी फ्लाइट इंजिनियर्स अगर आप बढ़ना चाहते हैं तो कहां कहां आप जोग कर सकते हैं तो अब सरकारी और गेर सरकारी जो एरलेंस कंपनी है उसके अंदर आप जा सकते हैं इसके लावा एरक्राफ्ट मैनुफैक्टरिंग कंपनी होती ह उसके अंदर आप जा सकते हैं इसके लावा Defense Research है Development Lab होती है उसके अंदर आप जा सकते हैं National Aeronautics Lab होती है उसके अंदर जा सकते हैं Software जो कंपनी हैं उसके अंदर भी आप जा सकते हैं इसके लावा Civil Aviation Department है उसके अंदर भी आप जा सकते हैं संस्थन rav Springs Pak quadण 10 था इसके आंदर फ़ूप के साथ के सामने घूप सारे हैं तो दोस 총नार आपके अच्छा यहीं नहीं से सँर्ड जैसे जो अपका से बना सकते हैं और यहीं नहीं आएब कर चला करें मास्चर अरो के इंजिनिरिंग का आपको बड़ी-बड़ी software जो company है या फिर दोस्तों NASA जैसी जो शाखाएं हैं उनके अंदर भी आपको जोब है इसके अंदर मिल सकती है तो दोस्तों केरियर है खूब आपके सामने जो option काफी सारी option हैं आपके सामने जोब करने के वहीं दोस्तों बात करें कि फ्लाइट इंजिनर बनने के लिए qualification यानि दोस्तों योगिता कैका चाहिए तो दोस्तों वहीं आपको क्या है कि फ्लाइट इंजिनर अगर आप बनना चाहते हैं तो जो भी candidate है उसको क्या है कि physics, chemistry और math के साथ क्या है कि अच्छे marks के साथ 12 पास होना ज़रूरी होता है और इसके साथ क्या है कि आपका interest होना भी ज़रूरी है इसके अंदर इसके साथ आप उताना चाहिए कि उमीदवार जो भी candidate है उसका क्या है कि mechanical, electrical या फिर aeronautical engineering में degree करनी होती है अगर दोस्तों आप math या physics जो subject है उसके साथ आप graduate है और दोस्तों आप flight engineer बनना चाहते है तो दोस्तों इसके साथ किसी मानेत अपराद विमानन संस्तान होते हैं जो उनसे क्या है कि आपको flight engineer प्रमानत पत्तर प्राप्त करना होता है और इसके साथ जो भी candidate है उसका किया कि medical test भी pass किया हुआ होना चाहिए जिसके बाद किया है कि आप flight engineer बन सकते हैं आप दोस्तों एक flight engineer का जो salary होती है वो कितनी होती है तो दोस्तों इसके अंदर आप अनुमान लगा सकते हैं इसके अंदर लाखों की salary इसके अंदर मिलती है यानि दोस्तों एक idea लगा हैं तो यानुमान से किया है कि आप एक लाख परमत की salary भी आप राप्त कर सकते हैं या निकि दोस्तों सालाना बारा लाख से उपर का package आपको मिल सकता है इसके अंदर और ये salary इसके अилरी फिक्स नहीं है कि आपको इतनी salary बिले हैं ये कम ज़्यादा भी हो सकती है सरकारी और गयर सरकारी जो company है उसके अंदर ये salary बिलेकर पर लेकिन काफी अच्छी का सी salary इसके अंदर रहती है आपको अव्याय सवदैन भी आपको दी जाती है जिसले क्या दोस्तो जय हिंद ववन दिमात्रव